भस्त्रिका, कपालभाति और अनुलोम विलोम से हमने यात्रा शुरू की और आज भी हर सुबह पौने पाँच बजे से मैं वही भस्त्रिका, कपालभाति और अनुलोम विलोम और नौली क्रिया से शुरू करता हूँ अपनी यात्रा। एक अनपढ़ माँ बाप के घर से, छोटे से गांव से श्रद्धेय ACHARYA BALKRISHNA जी और हमने ये यात्रा शुरू की। 20 वर्ष इसके फाउंडेशन में लगे हैं। मैं बहुत कृतज्ञता के साथ सबसे पहले उस परमपिता परमात्मा को, भगवान को और भगवान का मूर्त रूप इस देश की जनता को और आप सब मीडिया के बंधुजनों को इस बात के लिए हृदय की गहराइयों से इस बात के लिए नमन और प्रणाम करता हूं कि आज 5000 करोड़ से ऊपर पतंजलि का यह स्वदेशी का अभियान पहुंचा है और Arthik Swadhinata के इस अभियान में हमने साध्य, साधन, सिद्धांत और सेवा की सुचिता के साथ कभी कोई समझौता नहीं किया। साध्य कई बार बहुत बड़ा होता है, उसके साधन निकृष्ट होते हैं, उसमें सेवा का मूल तत्व कहीं तिरोहित सा हो जाता है और सिद्धांतों को तिलांजलि दे दी जाती है। हमने इस वर्ष 5000 करोड़ रुपए का आर्थिक आजादी का यह अभियान यदि इस लक्ष्य को हासिल किया है तो इसमें साध्य की, साधन की, सेवा की, सिद्धांत की सुचिता का 100% ध्यान रखा है। और अगले वर्ष 10,000 करोड़ रुपए से ज्यादा का लक्ष्य रखा है। 10,000 करोड़ से ज्यादा का कहूंगा तो शायद आपको अकल्पनीय, अविश्वसनीय, आश्चर्यजनक लगेगा कि क्या ऐसा भी हो सकता है। पिछले 4 वर्षों का ट्रैक रिकॉर्ड आपके सामने पतंजलि का है। 2012 में ओपन मार्केट में पतंजलि ने प्रवेश किया था और औसत 100% का ग्रोथ, और अब जबकि पूरी दुनिया मंदी के दौर से गुजर रही है, पतंजलि ने 150% ग्रोथ का एक विश्व कीर्तिमान बनाया है। आज पतंजलि की चर्चा चाहे कॉर्पोरेट वर्ल्ड हो, चाहे BOLLYWOOD हो, चाहे यहाँ के मैनेजमेंट इंस्टीट्यूशंस हो, प्रोफेशनल्स हो, एंटरप्रेन्योर्स हो, सबके बीच में पतंजलि के सात्विक सफलता के चर्चे हैं कि आखिर दो अल्हड़ फकीरों ने, जिनको कुछ नहीं चाहिए, उन्होंने ये काम शुरू किया और आज इतनी ऊंचाई पर कैसे पहुंचा। और अभी तो इस अभियान की फाउंडेशन मात्र है। इस आर्थिक आजादी, Arthik Swadhinata ka Abhiyan को हमें बहुत शिखर आरोहण देना है। इस समय हम लगभग किसानों से सीधे तौर पर 1000 टन से ज्यादा कृषि उत्पाद सीधे तौर पर प्राप्त करते हैं, जिसमें बड़े तौर पर आंवला है, एलोवेरा है और गेहूं है, टमाटर है, मटर है। आगे हमारा लक्ष्य है 1000 टन प्रतिदिन से जो हमने अभी ये शुरू किया है, ये 10,000 टन से भी ज्यादा प्रतिदिन पर पहुंचे। ये बड़ी बात लगेगी आपको प्रारंभ में, लेकिन आप लोगों की जानकारी के लिए इस समय हम 100 टन से ज्यादा सरसों के तेल को उपलब्ध करा रहे हैं, जो केमिकल रहित शुद्ध ऑयल है। आज पूरी दुनिया में रिसर्च हो रहे हैं इस बात के लिए कि रिफाइंड ऑयल के नाम पर जो तेल खाया जा रहा है, ये हार्ट के लिए, ब्लड प्रेशर के लिए बहुत खतरनाक है और कैंसर जैसे रोगों का जन्म इससे होता है। ये बहुत खतरनाक है। लेकिन लोगों को ऐसा लगता है रिफाइंड ऑयल में शुद्ध किया हुआ ऑयल है। वो रिफाइंड में शुद्धि तो क्या ही, वो तेल साफ हो गया है, उसमें बचा कुछ नहीं, फोखा फोखा बच गया है। घी है, ये सीधा किसान से जुड़ा है, जो करीब 200 टन की मात्रा में हम उपलब्ध करा रहे हैं। इस समय देश में करीब 9 करोड़ देसी गाय और 4 करोड़ संकर नस्ल की गाय हैं। और गाय का घी उपलब्ध कराने के साथ-साथ हमने यह भी लक्ष्य रखा है कि आने वाले समय में, श्रद्धेय आचार्य श्री इस बारे में आपको विस्तार से बताएंगे, हम 3 से 5 किलो जो दूध देने वाली गाय है, उसी से जो आगे संतति पैदा होगी, उसकी संतान, वो 25 से 50 किलो दूध देगी। ये होगी पतंजलि की सफलता और किसानों की समृद्धि।
इस समय करीब 200 टन गाय का घी, करीब 200 टन सरसों का तेल, करीब 500 टन आटा, और ऐसे ही आगे हमारा लक्ष्य है 50 से 100 टन केचप। होता क्या था, टमाटर हमारा और केचप नेस्ले की और किसान की। लोगों को ऐसा लगता था ये किसान तो अपना ही हिंदुस्तान का ही ब्रांड होगा। नाम इतने होशियारी से रखते हैं ये विदेशी कंपनियाँ, आदमी गलतफहमी में पड़ जाता है। अभी गाय के संदर्भ में और इस पूरे आर्थिक आजादी के इस अभियान से 1 लाख से ज्यादा लोगों को हमने रोजगार उपलब्ध कराया, किसानों से लेकर के, प्रोफेशनल्स से लेकर के, रिटेलर्स से लेकर के। एक, एक बात और कहना चाहता हूँ, बहुत लोगों को भय लग रहा है, अरे ये बाबा आसन कराता कराता हमारा भी शीर्षासन कराने लगा है। ऐसा कुछ नहीं है। हमने अधिकतम नया विचार, नया आधार, नया बाजार, नया लक्ष्य हासिल किया है। दूसरों का शेयर हमने न के बराबर काटा है। नया आधार, नया बाजार, नया विचार, एक नई विचारधारा और नई जीवन पद्धति हमने खड़ी की है इस देश में। कभी कोई सोचता था कि इस देश में आंवला एलोवेरा का जूस पिया जाएगा? पहले तो पैक्ड जूस इस देश में नहीं चलता था, ताजा जूस पीते थे लोग। पैक्ड जूस भी चला, पैक्ड वाटर भी चला, लेकिन आंवला एलोवेरा जूस भी लोग पीने लगेंगे किसी ने नहीं सोचा था। और उसका बहुत बड़ा आधार तैयार हो चुका है। आज करीब 500 टन प्रतिदिन हमको एलोवेरा की आवश्यकता है, 500 टन प्रतिदिन हमको आंवला की आवश्यकता है, और आगे बढ़कर के 1000 टन प्रतिदिन से ज्यादा होंगे ये चीजें। और इससे हजारों करोड़ रुपए गाँव के किसानों को मिलेंगे, किसानों की समृद्धि और देश के स्वास्थ्य का यह अभियान। माने इसको आप समग्रता से देखेंगे, टुकड़े टुकड़े में इसका पूरा मूल्यांकन नहीं कर पाएँगे, तो पाएँगे कि आज जो हरिद्वार से अभियान शुरू हुआ था, अब वो देश के द्वार द्वार पर जा रहा है। हरियाणा, राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, आसाम, उत्तर प्रदेश का वह बुंदेलखंड का इलाका हो या महाराष्ट्र का विदर्भ का इलाका जहाँ किसानों की दुर्दशा है, वहाँ पर भी श्रद्धेय आचार्य श्री बताएँगे आगे कि हम यूनिट्स लगाने की जो योजना है हमारी वहीं पर है। माने ये जो पूरा अभियान है इसके पीछे एक बहुत बड़ा दर्शन है।
कोई प्रदर्शन नहीं है। बहुत से लोगों को लगता है पतंजलि इतना सस्ते में कैसे उपलब्ध करा रहा है, कहीं घाटा तो नहीं खा रहा है। अब जैसे बाजार में मिलता है हनी एक सौ बाईस रुपए का, एक सौ बत्तीस रुपए का, और पतंजलि सत्तर रुपए का देता है, तो लोग कहते हैं बाबा उस ब्रांड को दूसरे ब्रांड्स को खत्म करने के लिए सस्ते में बेच रहा है। ऐसा नहीं है, लोगों को पता ही नहीं है। हम सत्तर रुपए में भी उपलब्ध करा करके बहुत सामान्य प्रॉफिट ले रहे हैं। हाँ, मैनेजमेंट और एंटरटेनमेंट का हमारा खर्चा जीरो है। ACHARYA ji कोई सैलरी नहीं लेते और हम भी पेड फ्री ब्रांड एम्बेसडर हैं। ग्लैमर, झूठे सपने, अश्लीलता और पेड ग्लैमर्स, पेड उनके ब्रांड एम्बेसडर्स, ग्लैमर, झूठे सपने, अश्लीलता और पेड ब्रांड एम्बेसडर्स पतंजलि में नहीं है। ये बहुत बड़ी बचत है ना। इसके स्थान पर हमने world class quality, low price, purity और चैरिटी, हमने एक देश के अंदर जज्बा पैदा किया प्योरिटी का, पेट्रोटिज्म का, चैरिटी का। ये हमारे इमोशंस हैं। ये इमोशंस नहीं कि किसी माँ बहन बेटी के कपड़े उतरवा दिए और उससे कोई, उसके ऊपर कोई साबुन लगा दिया, उसके ऊपर कोई क्रीम लगा दी, जन्म से ही जो गोरी माँ बहन बेटियां थी उनको लेकर के और झूठे सपने दिखा दिए कि इसको लगाओगे तो आप गोरे हो जाओगे। हमने एलोवेरा उपलब्ध कराया, केमिकल्स नहीं है उसके अंदर, उससे किसानों के चेहरे पर भी चमक आएगी और जो माँ बहन बेटियां लगाएंगी उनके भी चेहरे पर चमक आएगी। ये सच बात है। आपकी जानकारी के लिए हर रोज लाखों एलोवेरा की ट्यूब्स की डिमांड है हमारी। आज हमने एक, मैंने कहा, नया विचार, नया आधार, नया व्यापार, नई दृष्टि पैदा की है, एक नई सृष्टि पैदा की है और उसके आधार पर इस काम को आगे बढ़ाया है। प्रॉफिट मोटिव, वेल्थ मेकिंग, ये मोटिव ही नहीं है ना। इसके बिना भी कोई काम हो सकता है, हो रहा है। आज हमने गाय के लिए, गरीबों के लिए, अनाथों के लिए, विकलांगों के लिए, दूसरी जो संस्थाएं सेवा का काम कर रही हैं उनको भी दस करोड़ से ज्यादा हमने दान दिया है। सौ करोड़ रुपए से ज्यादा योग, AYURVEDA और वैदिक सिद्धांतों पर आधारित रिसर्च का सेंटर बनाया है। सौ करोड़ रुपए से ज्यादा रिसर्च पर खर्च किए हैं। सैकड़ों करोड़ रुपए गाय के संवर्धन और उसके अनुसंधान का केंद्र पर खर्च करने वाले हैं। दुनिया का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय और हर एक जिले में एक आचार्य कुलम बने जिससे आधुनिक शिक्षा और वैदिक शिक्षा दोनों बच्चों को मिले, शिक्षा और संस्कार मिले। जिस तरह से आज इस देश में एक आइडियोलॉजी का, प्रिंसिपल्स का, पॉलिसीज का एक बहुत बड़ा क्राइसिस है और उसी के कारण से कभी दिल्ली का जेएनयू तो कभी जम्मू कश्मीर का विश्व, कहीं अलग-अलग जगह आग लगती है। क्यों? विचार, वैचारिक संकट है, विचारधारा का, सिद्धांतों का, नीतियों का संकट है, और यह देश के लिए बहुत खतरनाक है। हम इस देश में एक सात्विक विचार और सात्विक व्यापार का एक नया आधार घड़ रहे हैं। Inclusive, sustainable, justiceful, prosperity and charity का सिद्धांत हमारे स्वदेशी का। समग्र, स्थायी, न्यायपूर्ण, समृद्धि और सेवा का यह अनुष्ठान है। मैं तुलनात्मक दृष्टि से थोड़ा इसको कहूं तो गाय के घी का एक नया बाजार तैयार हुआ। हमने किसी का शेयर नहीं खाया, हम, हम वैसे भी शाकाहारी हैं, <laughs> हमने किसी का शेयर नहीं खाया। हमने गाय के घी का एक नया विचार, नया आधार, नया व्यापार, एक नया दृष्टिकोण, एक नई दृष्टि, एक नई सृष्टि खड़ी की। बहुत से लोग तो इसी बात का भ्रम फैला रहे थे। अभी नया विज्ञापन हमारा इसी पर आ रहा है कि देश में 9 करोड़ गायें देसी और 4 करोड़ संकर नस्ल की, उनको हम सुधारेंगे आगे, और उनसे करीब जो दूध प्राप्त होता है उससे 2000 टन प्रतिदिन घी बन सकता है। बहुत से लोग यही सोचते हैं कि इतना घी आता कहां से। ये घी का टर्नओवर 1308 करोड़ रुपए का है। कोई सोच सकता था? लोग सोचते थे घी खाएंगे कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा। हमने बिस्किट, कोलेस्ट्रॉल, ट्रांसफैट और मैदा रहित उपलब्ध कराया और इधर घी उपलब्ध कराया। इससे कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है रिफाइंड ऑयल से, गाय का घी खाने से कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता। हमने 5-5 किलो महीने में गाय का घी खाया है, कोलेस्ट्रॉल एकदम फर्स्ट क्लास, ट्राइग्लिसराइड एकदम फर्स्ट क्लास, हीमोग्लोबिन 17.5, वेट 65 और दौड़ 150 की। <laughs> फिजिकली भी कोई दौड़ सकता है और ग्रोथ में भी उतनी गति और प्रगति है। देखो, जिस जहां गति नहीं है वहां प्रगति नहीं हो सकती। पतंजलि में एक सात्विक गति है और प्रगति है, संतुलित गति के साथ प्रगति, योग के साथ उद्योग का यह अभियान आज यहां तक पहुंचा है। मैं तुलनात्मक दृष्टि से बात कह रहा था तो घी 1308 करोड़ रुपए का है, सवा चार सौ करोड़ रुपए का दंत कांति का ब्रांड हो चुका है।
मैं यदि विदेशी ब्रांड्स के साथ पतंजलि के स्वदेशी ब्रांडों की तुलना करूं तो कुछ ही समय में पतंजलि का ये दंत कांति कोलगेट को शीर्षासन करवाएगा। किसी ने सोचा नहीं था हिंदुस्तान में। वैसे ये कंपनियां बड़ी शातिर है, पहले आए तो बोले ये चारकोल लगाते हैं, नीम हल्दी और नमक से दातुन करते हैं, असभ्य है हिंदुस्तान के लोग, इनको हम केमिकल से इनके दांत ही साफ करेंगे। दांत साफ कर दिए साहब हिंदुस्तान के उन्होंने, लोगों के फिर दांत खराब हो गए। तो हमने छब्बीस जड़ी बूटियों से युक्त दंत कांति उपलब्ध कराया। ये उसका एडवांस वर्जन है, दूसरे में भी तेरह जड़ी बूटियां, उससे लोगों के दांतों की समस्याएं ठीक हो गई। आज इस देश के सामान्य लोगों से लेकर के हर वर्ग के जो शिखर पर लोग हैं वो दंतकांति करते हैं, क्योंकि ये विदेशी कंपनियों के टूथपेस्ट करके लोगों के दांत खराब हो गए। और वो जो चारकोल वाले नीम को और नमक हल्दी को जो है पुराने जमाने की बात बता करके और बेपढ़े लिखे लोगों की बात बता करके, हमको असभ्य बता करके, और जो अपना केमिकल वाले टूथपेस्ट बेच रहे थे, आज वो भी आसमान से अवतरित होकर के नीम और नमक के टूथपेस्ट बेच रहे हैं। ये विचार किसने पैदा किया? ये विचार पैदा किया पतंजलि ने। तो मैं कह रहा था बहुत जल्दी ही दंत कांति जो है वो कोलगेट का, केश कांति पीएनजी के पेंटीन का शीर्षासन करवा देगा। वो भी करीब दंत कांति सवा चार सौ करोड़ का, तो वो साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए का ब्रांड हो चुका है केश कांति। लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि ये बढ़ कैसे रहा है। भाई उसमें जड़ी बूटियां हैं, जिनके बाल उड़ चुके थे ये केमिकल वाले शैम्पू लगा लगा करके, अब उनके केश कांति लगा लगा कर सच में बाल खेती आ गई है। हमने नई खेती पैदा कर दी, क्या बात है। और नेस्ले जैसी कंपनियां जो अपने आप को फूड के क्षेत्र में वर्ल्ड का सिरमौर मानती थी, अब उनको भी पतंजलि ऐसी टक्कर दे रहा है। ये आने वाले वर्षों तक, माने एक वर्ष में नेस्ले उसका पंछी उड़ जाएगा। पंछी है ना उसका, नेस्ले का पंछी उड़ने वाला है, कोलगेट का गेट बंद होने वाला है, और पीएनजी का जो है पेंटिन भी, उसकी भी पेंट खराब होने वाली है। ये तीन कंपनियों का तो शीर्षासन बहुत जल्दी हो जाएगा। यूनिलीवर का लीवर बैठने में दो, दो एक साल का समय लगेगा। ये मैं तुलनात्मक दृष्टि से इसलिए कह रहा हूं, लोगों को हिंदुस्तान में यह भरोसा ही नहीं होता था कि कोई देसी ब्रांड इन विदेशी कंपनियों को बीट कर सकता है। आज देसी बाबा ने, देसी आचार्य ने, देसी ब्रांड ने इन विदेशी कंपनियों का बैंड बजा रखा है, और एक सात्विक स्पर्धा के साथ।
अपनी लकीर बड़ी करना, किसी को खरीदना नहीं, किसी को खत्म नहीं करना। मैंने पिछली बार कहा था, विदेशी कंपनियां या तो किसी को खरीद लेती हैं या किसी को खत्म कर देती हैं। हमने ऐसा नहीं किया। हमने कहा सामने आकर के आंख में आंख मिला करके बात करो। हमने एड कैंपेन चलाया तो उसके पीछे हमने कहा ना, हमने कोई ग्लैमर नहीं दिया, हमने कोई झूठे सपने नहीं दिखाए, हमने कोई अश्लीलता नहीं फैलाई इस देश में कि अर्धनग्न माँ बहन बेटियों को, जो हमारी माँ हैं, बहन हैं, बेटियां हैं, जो ईश्वर तुल्य हमारे लिए, उनको हमने बाजार का उत्पाद नहीं बनाया, हमने कोई पेड जो है ब्रांड एम्बेसडर नहीं लिया। हमने EDUCATION और अवेयरनेस पर, प्योरिटी और चैरिटी पर आधारित कैंपेन चलाया। वैसे हमको नोटिस भी बहुत आते हैं, ऐसे प्रेम पत्र तो हमको शुरू से ही बहुत मिलते हैं, लेकिन कोई हम उसका उत्तर दे देते हैं। तो मैंने आपको ये पतंजलि का एक छोटा सा ब्यौरा दिया। इस साल हम लोग करीब चार पांच हजार अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स, करीब दस हजार पतंजलि के जो चिकित्सालय आरोग्य केंद्र एक्सक्लूसिव जो स्टोर्स हैं उनके माध्यम से, करीब सौ पतंजलि मेगा स्टोर्स के माध्यम से, मॉडर्न ट्रेंड में चाहे वो जितने भी बड़े-बड़े महारथी हैं वो सब पतंजलि के साथ हैं। और रिटेल मार्केट में एक बहुत बड़ी चैन खड़ी कर रहे हैं हम। चार वर्टिकल्स के चार अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूटर्स, अभी दो ही थे हमारे फूड और कॉस्मेटिक के, अभी फूड में दो, कॉस्मेटिक में दो, एक, अ, होम केयर, एक, अ, उसमें पर्सनल केयर, और इधर फूड में भी एक, अ, जो प्रोसेस्ड फूड है, एक नेचुरल फूड है, अ, बिवरेजेस हैं, जूसेज हैं, उसके चार वर्टिकल, दो फूड में दो कॉस्मेटिक में, चार वर्टिकल्स होंगे हमारे, जिसके ऊपर हम काम शुरू कर चुके हैं। और आपकी जानकारी के लिए, जब बहुत ही पैट्रियोटिक लोग थे अलग-अलग कंपनियों में, चाहे वो यूनिलीवर में थे, चाहे अलग-अलग दूसरे ब्रांड्स में, उनके अच्छे-अच्छे प्रोफेशनल्स भी अब पतंजलि के साथ जुड़ने में गौरव अनुभव कर रहे हैं। बहुत से लोग ज्वाइन कर चुके हैं, कुछ ज्वाइन करने वाले हैं। और हमने <laughs> सभी से आह्वान किया, भैया इनकी नाव अब डूबने वाली है, पहले से ही डूबती नाव में से जितना जल्दी बाहर आ जाओगे उस आप भी बचोगे, देश को भी आगे बढ़ाओगे और बचाओगे। बहुत लोग इसके साथ जुड़ रहे हैं। तो एक अलग तरह का एक ये अभियान शुरू हुआ है। इस की मैंने छोटी सी बानगी आपके बीच में रखी। मैं श्रद्धेय ACHARYA ji से, जो हम रिसर्च का बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, मैंने कहा जिसके ऊपर सौ करोड़ रुपए से ज़्यादा हमने खर्च किया है, गाय का बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। आगे कहाँ कहाँ पतंजलि के ये नए प्रोजेक्ट्स, नए प्रोसेसिंग यूनिट्स, मेगा यूनिट्स आ रहे हैं, जिससे कि आज रोजगार एक बहुत बड़ी समस्या है देश के अंदर। तो आगे हमारा लक्ष्य है एक लाख से लेकर के धीरे धीरे कम से कम पांच लाख लोगों को हम आने वाले कुछ वर्षों में सीधे तौर पर रोजगार उपलब्ध कराएं और परोक्ष तौर पर करोड़ों लोगों को इससे लाभ पहुंचाएं। तो इस संदर्भ में आपसे बात करेंगे, आपके कोई प्रश्न होंगे तो उसके बाद में हम जरूर आपसे बात करेंगे।
श्रद्धेय स्वामी जी, यहाँ पर उपस्थित सभी हमारे मीडिया के बंधुओं, भगिनी और सभी हमारे आत्मीय स्वजन, श्रद्धेय स्वामी जी ने सारी बातें आपके सामने रख दी हैं। मैं तो दो तीन बातें थोड़ी बताना चाहता हूँ। अनुसंधान के विषय में अभी हम लोग बहुत विशाल स्तर पर जो बायो सिक्योरिटी लैब है, बी एस एल थ्री लेवल का लैब हम अभी बनाने जा रहे हैं, लगभग बन चुका है। रिसर्च के लिए AYURVEDA और जड़ी बूटियाँ, पेड़ पौधे, वनस्पति, इसके क्षेत्र में ये पहला लैब होगा जहाँ पर 200 से ज़्यादा साइंटिस्ट सेवाएं देंगे। यह कार्य इसी वर्ष, श्रद्धेय स्वामी जी ने तो 100 करोड़ की बात की, 100 से ज़्यादा खर्चे होने वाला है, लगभग 150 करोड़ के लगभग वो पहुंचेगा, क्योंकि उसके अंदर काफ़ी इक्विपमेंट्स बहुत कॉस्टली हैं। तो उसके अंदर हम लोग सेल लाइन से लेकर के, एनिमल ट्रायल से लेकर के ह्यूमन ट्रायल के ऊपर भी और AYURVEDA को लेकर के एक बड़ा काम अभी पतंजलि करने जा रहा है। इससे आपको बड़ी खुशी होगी, क्योंकि प्रायः ये बात कही जाती है कि AYURVEDA के अंदर औषधियों से क्या परिणाम आया, उसका प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन या जो क्लिनिकल डेटा वगैरह है प्रॉपर अवेलेबल नहीं है। इसके ऊपर हम लोगों ने, पतंजलि एक ऐसी संस्था है जिसने हॉस्पिटल मैनेजमेंट, जो AYURVEDA के हॉस्पिटल्स हैं उनमें शायद ये पहला हॉस्पिटल है जहाँ पर हमारा पूरा हॉस्पिटल मैनेजमेंट सिस्टम काम करता है। अभी हम AYURVEDA के अंदर पेशेंट मैनेजमेंट सिस्टम, अ, उसको चालू करने वाले हैं, पूरा हमारा सॉफ्टवेयर बन गया है। तो लगभग हमारे जो 1200 चिकित्सालय हैं वो ऑनलाइन आपस में लिंक हो जाएंगे और प्रतिदिन लगभग 30,000 से 50,000 पेशेंट्स का डेटा इकट्ठा एक दिन मिल जाएगा कि सुबह से लेकर के शाम तक हमारे पास जो 30,000 पेशेंट आए थे वो किन रोगियों के रोग, रोगी थे और उनके कैंसर आदि के, कैंसर के हैं, एड्स के हैं या दूसरे जो खतरनाक जो क्रॉनिकल और क्रिटिकल केसेज हैं, सभी का डेटा हमारे पास रहेगा, जिससे कि हम ये भी देख पाएंगे कि कितने पेशेंट्स ठीक हुए, कितने पेशेंट को कितना आराम है, कितना रिजल्ट्स है। ये भी बड़े स्तर पर पतंजलि इस बार इस कार्य को शुरू करने जा रहा है। तो अब वो सॉफ्टवेयर बनके तैयार है और सारा डेटा हम लोगों ने कुछ अभी हमारे चिकित्सालयों में वो शुरू हो चुका है, तो पूरे राष्ट्रीय स्तर पर वह शुरू हो जाएगा। पूरा रिसर्च इंस्टीट्यूट जिसकी हमने बात की, वो पूरा भवन तैयार होकर के सिर्फ अभी उद्घाटन के लिए बाकी है। इससे पहले भी हमारे पास सेंट्रल लैब है, हमारे साइंटिस्ट पहले से काम कर रहे हैं, पर उसको और बड़े रूप में देने के लिए हम लोगों ने और नया स्वरूप खड़ा किया है। इसी तरह से हम लोगों ने हर्बल प्लांट्स के ऊपर, क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर अभी तक ऐसा कोई चेकलिस्ट नहीं बना था कि दुनिया के अंदर कितने मेडिसिनल प्लांट्स हैं या कितने मेडिसिन प्लांट्स हो सकते हैं। लगभग अभी तक जो आइडेंटिफाइड प्लांट्स हैं, अ, लगभग 5 लाख के लगभग पौधे हैं। एंजियोस्पर्मम, जिम्नोस्पर्मम सब मिला मुलू करके, टेट्रोफाइड वगैरह मिला करके पूरी दुनिया के अंदर बात कर रहा हूँ मैं। उसमें हम लोगों ने पहली बार लगभग 63,000 के लगभग अभी लिस्ट बन चुकी है। हमको लगता है कि लगभग दो हज़ार, ढाई हज़ार पौधे हमको और मिल जाएंगे, हमें ऐसा विश्वास है। लगभग साठ हज़ार से लेकर के पैंसठ हज़ार पेड़ पौधे जो औषधीय रूप में प्रयोग हो सकते हैं। डब्ल्यू एच ओ ने इस कार्य के लिए प्रयास किया था, पर उन लोगों ने लिस्ट भी नहीं बना पाए। अभी लिस्टिंग का काम जो आपका Royal Botanical Garden, Kew Garden जिसको बोलते हैं, लंदन में है, बॉटनी की बहुत बड़ी संस्था है, वो थोड़ा-थोड़ा काम कर रही है, पर उन लोगों ने अभी थोड़ा अपने साइट में डालना शुरू किया है। जितना उन लोगों ने काम किया है उससे कहीं ज़्यादा हम लोगों ने काम किया है, तो वह काम भी चल रहा है। लगभग टोटल जो डॉक्यूमेंटेशन होगा पैंसठ हज़ार प्लांट्स की, तो मैं समझता हूँ कि लगभग डेढ़ लाख पेज का वह डॉक्यूमेंटेशन होगा। वह कार्य भी पतंजलि कर रहा है। यह देश के लिए बड़ी गर्व और गौरव की बात होगी। वर्ल्ड हर्बल एनसाइक्लोपीडिया वह भारतवर्ष में तैयार हो रहा है, वह हरिद्वार में तैयार हो रहा है और वो पतंजलि तैयार कर रहा है। ये पूरे देश के लिए गर्व और गौरव की बात होगी। इसी तरह से AYURVEDA के जो अप्रकाशित ग्रंथ हैं, जो मैन्युस्क्रिप्ट हैं, अभी करीबन तीस चालीस ग्रंथ हम प्रकाशित कर चुके हैं, जो पंद्रह सौ साल चौदह सौ साल पुरानी ग्रंथ थे, उनका प्रकाशन का और अनुसंधान का काम भी PATANJALI YOGPEETH से हो रहा है। गायों के विषय में श्रद्धेय स्वामी जी ने कहा कि उसके ऊपर हम लोगों ने काफ़ी जो ट्रायल कार्य हम पूरा कर चुके हैं। जो दस किलो बारह किलो दूध देने वाली गायें थी, आप आकर के पतंजलि में देख सकते हैं, आज अट्ठारह, बीस और पच्चीस किलो तक दूध दे रही हैं, जो प्योर देसी नस्ल की गायें हैं। वही प्रयोग हम पूरे देश में करना चाहते हैं। इसके लिए एक बहुत बड़ी योजना बना करके हम चल रहे हैं कि जिसके अंदर देश की, जैसे श्रद्धेय स्वामी जी ने कहा कि आठ नौ करोड़ जो देसी गायें हैं, उन नौ करोड़ देसी गायों को सुधार करके, नस्ल सुधार करके यदि हम उसको चाहें तो बहुत बड़ा कार्य हम कर सकते हैं। क्योंकि देश में आज जो सरकारी आंकड़े के अनुसार देखें तो दूध की जो है उपलब्धता काफ़ी कम है। प्रति व्यक्ति को मुश्किल से दो सौ ढाई सौ ग्राम दूध भी उपलब्ध नहीं हो पाता है। आगे आने वाले दो हज़ार बीस तक में वह बहुत ज़्यादा दूध की आवश्यकता रहेगी। पचास लाख लीटर के लगभग दूध की कमी पड़ने वाली है। उसकी पूर्ति के लिए भी यदि हम अभी से चलें तो बड़ा काम हम कर सकते हैं, उसके लिए हम लग रहे हैं। दूसरी चीज़ जो पशु आहार के संदर्भ में है, बहुत कम लोगों को पता है इस देश के अंदर, मनुष्य को तो किसी तरह से पेट भर लेता है, कई जगह पर हम भूखमरी और, अम, लाचारी की बातें सुनने को हमको मिलती है, पर गायों के पशुओं के विषय में कोई चर्चा नहीं करता है। ये हमको इस विषय में भी चर्चा करनी चाहिए, क्योंकि पशु से हम हैं, गायों से हम हैं, क्योंकि उनसे ही हमारी जो समृद्धि है, आर्थिक आज समृद्धि है, उस पर टिकी हुई है। तो लगभग साठ प्रतिशत जो फोडर की कमी है इस देश के अंदर, साठ प्रतिशत जो, अ, पशुओं को जो आहार चाहिए या बाकी जितने भी मैं कहूँ कि वो पशु जो है कुपोषण की शिकार हैं, उसके लिए भी हम बड़ी योजना बना रहे हैं कि लगभग लगभग हमको एक करोड़ टन के लगभग पशु आहार की ज़रूरत है। उसमें हम अभी, अ, एक लाख टन शायद हम इसी वर्ष जो फोडर है वो तैयार करेंगे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को लेकर के। दूसरा, इसी तरह से जितना भी जो कैटल फीड है, कैटल फीड के अंदर भी म-, कहीं यूरिया डाला जाता था, कहीं पर कोई गंदगी लकड़ी का बुरादा तक मिला दिया जाता था। तो पतंजलि ने प्रयास किया है तो वह पशु आहार को भी बड़े स्तर पर कैटल फीड के ऊपर भी पतंजलि काम कर रहा है। तो इन सब क्षेत्रों में जहाँ जहाँ पर हमारी, हम महसूस करते हैं कि जैसा श्रद्धेय स्वामी जी ने कहा, अपनी मर्यादाओं को बिना छोड़े, अपनी परंपराओं को बिना त्यागे, देश के लिए हम क्या सेवा कर सकते हैं, देश के लोगों के लिए क्या कर सकते हैं, उस हर क्षेत्र के लिए PATANJALI YOGPEETH पूरी तरह से, पूरी दृढ़ता से लगा हुआ है। इसी तरह से आगे जो यूनिट बढ़ाने की बात थी कि पतंजलि AYURVEDA के यूनिट कहाँ कहाँ पर लगाए जाए, हम लोगों ने विचार किया और यह निर्णय हुआ कि जब भी बात आती है देश के अंदर किसानों की जो समस्या के लिए जब भी बात आती है, विदर्भ और मराठवाड़ा की बात आती है, यूपी में बुंदेलखंड की बात आती है, ये क्षेत्र ऐसे पिछड़े हुए हैं। किसानों की दृष्टि से हम सुनते हैं कि आत्महत्या कर रहे हैं किसान, वहाँ जीवन निर्वहन के साधन नहीं है। तो हमने ये संकल्प लिया कि सबसे पहले हम विदर्भ में जाएंगे, मराठवाड़ा में जाएंगे और बुंदेलखंड में हम जाएंगे। ऐसी योजना बनाई गई है कि जिससे किसानों के जीवन में समृद्धि आ जाए। वहाँ पर एलोवेरा बहुत उगाया जा सकता है, वहाँ पर आंवले के पेड़ हो सकते हैं, वहाँ पर टमाटर उगाया जा सकता है। जो भी किसान उगाएंगे हम उसको रॉ मटेरियल की तरह से प्रयोग कर करके उसको जो भी वो प्रोड्यूस करेंगे उसको हम प्रोसेस करके पूरे देश के लोगों को पहुंचाएंगे। यह पतंजलि का संकल्प है और इसी संकल्प के साथ इस वर्ष हम करीबन पाँच या छः यूनिट हम इस साल हम शुरू करने जा रहे हैं। मराठवाड़ा से लेकर के, विदर्भ से लेकर के मध्य प्रदेश और बुंदेलखंड, साथ में हरियाणा, राजस्थान और नॉर्थ ईस्ट में आसाम में भी हम वहाँ, क्योंकि जड़ी बूटियाँ बहुत होती हैं, वहाँ भी दयनीय स्थिति कई रूपों में है। और गायों के लिए भी आसाम में हमने एक बहुत बड़ी जगह, वहाँ पर बोडोलैंड गवर्नमेंट ने हमको सहयोग किया और बड़ी जगह ज़मीन हमको मिल गई है, तो वहाँ भी गौ अनुसंधान का काम बड़े स्तर पर चल रहा है। हरियाणा में चल रहा है, मध्य प्रदेश में भी शुरू होने वाला है। जैसे श्रद्धेय शंकराचार्य जी महाराज के विषय में कहा जाता है कि उन्होंने धर्म की रक्षा के लिए कई मठों की स्थापना की। हम कहते हैं कि किसानों की रक्षा के लिए, उनके जीवन को उन्नयन उन्नति के लिए और गौ संरक्षण और संवर्धन के लिए श्रद्धेय स्वामी जी के नेतृत्व में हम पूरे देश के कोने-कोने में पतंजलि के यूनिट स्थापित करके गायों का संरक्षण संवर्धन का काम को बड़े रूप में करेंगे। यह हमारा संकल्प है। इसी भावना में आप सबका साथ है, प्यार है, अपनापन है, क्योंकि मैं देखता हूँ मीडिया के भाई कुछ लोग हमसे प्रत्यक्ष मिल पाते हैं। आप जानते हैं मैं ज़्यादा हरिद्वार में रहता हूँ, तो जब मिलते हैं जिस गर्व और गौरव के साथ जब आप बातों को सुनाते हैं, हमारा सीना चौड़ा हो जाता है। हमको लगता है कि हम सही रास्ते पर हैं और हमारी जो ऊर्जा है वो कई गुनी बढ़ जाती है। पूरे देशवासियों का प्यार है, अपनापन है, साथ है, क्योंकि स्वदेशी को लेकर के बड़े-बड़े हमारे वीरों ने, शहीदों ने, महापुरुषों ने बड़े आंदोलन और अभियान चलाए। हमको इस बात के लिए गर्व है, भगवान ने हमको निमित्त बनाया कि इस अभियान को मूर्त रूप में पहुंचाने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए आप सबका साथ और प्यार रहेगा, देशवासियों का आशीर्वाद रहेगा। हम इसी तरह से पूरी तल्लीनता से, पूरी निष्ठा से, पूरी ऊर्जा के साथ में इस मार्ग पर हम आगे बढ़ेंगे।